Good afternoon students and welcome to PendulumEdu. PendulumEdu पे आप सभी का स्वागत है। और गाइज एक बार कंफर्म करिए कि आप सभी को आवाज़ क्लियर आ रही है, ठीक है। हमने कोशिश की है ऑडियो के इशू को रिजॉल्व करने की। सो आप एक बार गाइज सभी लोग कंफर्म करिए कि आप सभी को मेरी आवाज़ क्लियर आ रही है, कोई भी तरह का कोई वॉइस इशू नहीं है, ठीक है। एक बार कंफर्म करिए। सभी लोग हमारे साथ जुड़ चुके हैं, विश्वरूपम, काजोल, रूही, सिद्धार्थ, राहुल, ओए क्लास, करिश्मा, मृगांका, यस बिल्कुल बिल्कुल राइट, बिल्कुल आप भी लोग को जो है यहाँ पे व्यूज़ बढ़ाने हैं, ठीक है। सब ज़्यादा से ज़्यादा लोग के साथ शेयर करिए गाइस। और सभी के लिए, सभी SSC एग्जाम्स के लिए गाइस फ्री फुल कोर्स हम लोग लेकर आए हैं। कल से ये जो बैच है स्टार्ट हो गया है। ये कहाँ पर आपको मिलेगा? PendulumEdu के यूट्यूब चैनल पे आप सभी को ये मिलेगा। तो गाइज आज ही सभी लोग जाकर PendulumEdu के चैनल को सब्सक्राइब करिए अगर नहीं किया है तो, और बेल आइकन को प्रेस करिए नोटिफिकेशन के लिए। इसके अलावा RRB NTPC में अभी तक हम आपके साथ जुड़े हुए हैं, आपको एनालिसिस करवा रहे हैं, ठीक है। आपके लिए टेस्ट सीरीज भी अवेलेबल है, आप जाकर उसको ज्वाइन कर सकते हैं। ये current affairs और इसके अलावा बाकी स्टडी मटेरियल क्विजेस भी आप वेबसाइट PendulumEdu.com पर जाकर अटेम्प्ट कर सकते हैं। ओके, यस, चलिए, यस करिश्मा कह रही हैं कि आज ऑडियो बेटर है। ओके करिश्मा, चलिए हम लोग शुरुआत करते हैं। सो, आज का वर्ड ऑफ विजडम देखते हैं। No one is to blame for your future situation but yourself. आप अपनी जो भी फ्यूचर सिचुएशन होगी उसके लिए किसी को आप ब्लेम मत कीजिए, लेकिन खुद को कीजिए, क्योंकि अगर आप सक्सेसफुल बनना चाहते हैं तो सक्सेसफुल बनिए, किसी पर ब्लेम मत डालिए कि इसकी वजह से मैं सक्सेसफुल नहीं हो पाया, इसकी वजह से, एक सिचुएशन की वजह से नहीं। अगर आप सक्सेसफुल बनना चाहते हैं तो सक्सेसफुल बनिए। जैसा मैंने कल के हमने वर्ड ऑफ विजडम में डिस्कस किया था कि अपने भाग्य के विधाता, अपने भाग्य के रचयिता खुद बनिए, खुद अपना भाग्य लिखिए, नहीं तो आपकी परिस्थितियां आपका भाग्य लिख देंगी और फिर उस सिचुएशन की, के लिए आप ब्लेम करते रहिएगा किसी को भी, कोई फर्क उससे नहीं पड़ने वाला है, ठीक है। तो इतने सुंदर हम वर्ड ऑफ विजडम के साथ सेशन की शुरुआत करते हैं। तो हम पहले क्विकली यहाँ पे revision करेंगे। सो गाइज अब डेली आप हैबिट बना लीजिए कि आप वेबसाइट पर जाकर क्विज को अटेम्प्ट करेंगे और मेरे साथ अपना जो स्कोर है वो शेयर करेंगे कि आपका क्विज कैसा रहा, ठीक है। चलिए, सो यहाँ पर जल्दी से बताइए करेक्ट आंसर क्या होगा इस क्वेश्चन का। अभी हम कल के क्विज यहाँ पर रिवाइज कर रहे हैं क्वेश्चंस, ठीक है। इसके साथ साथ हम इसके current affairs को भी रिवाइज करेंगे। Who is re-elected as president of Table Tennis Federation of India? Table Tennis Federation of India के अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? फिर से उद्धव ठाकरे, दुष्यंत चौटाला, मनोहर लाल खट्टर एंड शरद कमल। जल्दी से बताइए, जल्दी से बताइए गाइस। सो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी होगा, that is Dushyant Chautala. So Dushyant Chautala जो है फिर से Table Tennis Federation of India के क्या बने हैं, प्रेसिडेंट को फिर से इलेक्ट किया गया है। इसके अलावा आप मुझे बताइए कमेंट करके सेक्रेटरी कौन बने हैं, टीटीएफआई के सेक्रेटरी कौन बने हैं और ट्रेजरर कौन बने हैं, जल्दी से बताइए। सो सेक्रेटरी कौन बने हैं? अरुण बनर्जी।
अरुण बैनर्जी जो है ये सेक्रेटरी बने हैं और ट्रेजरर कौन बना है? गुरप्रीत सिंह बने हैं, ठीक है, याद रखिएगा। गुरप्रीत सिंह जो है वो ट्रेजरर बने हैं, ये चीज याद रखिएगा। चलिए यस, सो यहाँ पर किस किसने करेक्ट आंसर दिया है? राइट right, बिल्कुल बिल्कुल, यहाँ पर पल्लवी का करेक्ट आंसर है, exam correct, Kunal, Rahul, right correct answer है, Vishwaroopam, Nareen, Nasreen, Jagdeep, Karishma, Neha, Rahul, right correct answer, बिल्कुल सही आंसर है। यस राहुल, बिल्कुल यूपी एसआई के लिए भी बैच लेकर आएंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। Next is who among the following has signed an MOU with MOL Limited for transportation of LPG through waterways and waterways uh, 1 and 2. इनमें से किसने जलमार्ग एक और जलमार्ग दो के माध्यम से एलपीजी के परिवहन के लिए एमओएल लिमिटेड के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? Inland Waterways Authority of India, National Highway Authority of India, ONGC and HPCL. जल्दी से बताइए, जल्दी से बताइए गाइस क्या होगा इसका करेक्ट आंसर? जल्दी जल्दी कमेंट करते रहिए। Right correct answer Jagdeep, Pallavi, right correct answer है option A, that is Inland Waterways Authority of India IWAI, जो कि एक संवैधानिक आपकी निकाय है, ठीक है, आपकी ये जो है स्टैट्यूटरी बॉडी है, ठीक है। इसने साइन किया क्योंकि एलपीजी का भी जो ट्रांसपोर्टेशन होता है सिक्सटी परसेंट वो रोड के माध्यम से होता है, जिसकी वजह से जो है ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट जो है काफ़ी ज़्यादा हो जाती है पर टन अगर हम बात करें एलपीजी की, मेट्रिक पर टन की। सो, यहाँ पे एक तो आपका लॉजिस्टिक कॉस्ट यहाँ पर रिड्यूस हो जाएगा, इसके अलावा एलपीजी का ट्रांसपोर्टेशन भी यहाँ पे काफ़ी ईजी हो जाएगा, तो उसी के लिए यहाँ पे एमओयू साइन हुआ है, राइट। बिल्कुल करेक्ट आंसर है, वेरी गुड गाइज, इसी तरह से आपके आंसर आने चाहिए सबके, very good. Exam correct Nasreen, right, Rahul, Neha, सबका करेक्ट आंसर है, यस। आगे बढ़ते हैं हम लोग, नेक्स्ट इज, यस बिल्कुल नीरज, नोएडा में इसका हेडक्वार्टर है, नोएडा यूपी में आईडब्ल्यूएआई का, right. So recently India, France, Australia held a trilateral dialogue for the cooperation in dash. हाल ही में भारत, फ्रांस और ऑस्ट्रेलिया ने डैश में सहयोग के लिए एक त्रिपक्षीय वार्ता की है। पहली त्रिपक्षीय जो वार्ता हुई थी, जो ट्राइलेटरल डायलॉग हुआ था, लास्ट ईयर हुआ था, और फिर ये डिसाइड किया गया था कि इस तरह का जो ट्राइलेटरल डायलॉग है, त्रिपक्षीय वार्ता है, ये इन देशों के बीच में सालाना तौर पर कंडक्ट की जाएगी। सो, कौन से रीजन में यहाँ पर सहयोग के लिए किया गया है ये dialogue? Middle East region, Central Asia region, Indo Pacific region and South Asia region. Yes बिल्कुल बिल्कुल करेक्ट आंसर है यहाँ पे। यस नसरीन, कुणाल, राइट, जगदीप, सबका करेक्ट आंसर है, Pallavi right, very good guys, इसी तरह से आंसर आना चाहिए। इंडो पैसिफिक रीजन की यहाँ पे बात की जा रही है, ठीक है। इसके अलावा बात करें ऑस्ट्रेलिया, ये आपका क्वाड कंट्री का एक नेशन है, है ना। फ्रांस आपका परमानेंट मेंबर्स जो है यूएन सिक्योरिटी काउंसिल के, उनमें से ये पांच मेंबर्स में से ये एक एक है, ठीक है। चलिए वेरी गुड, नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर बताइए। Recently union agriculture minister Narendra Singh Tomar inaugurated Saras Aajeevika Mela 2021 at dash. हाल ही में केंद्रीय मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने डैश में सरस आजीविका मेला 2021 का उद्घाटन किया है। नोएडा, न्यू दिल्ली, गुरुग्राम एंड मेरठ। जल्दी से बताइए गाइस। सो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, कहाँ पे इनॉग्रेशन किया गया है? इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन ए होगा, नोएडा हाट में इसका इनॉग्रेशन किया गया है। अब मुझे कमेंट करके बताइए जो सरस आजीविका मेला है इसको ऑर्गेनाइज कौन कर रहा है, ठीक है, जल्दी से बताइए कौन इसका आयोजन कर रहा है, ऑर्गेनाइज कौन कर रहा है? So ministry of rural development, ठीक है, मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट इसको ऑर्गेनाइज कर रही है, ठीक है। तो डिफरेंट डिफरेंट रीजन से, डिफरेंट डिफरेंट स्टेट से यहाँ पे लोग आके अपना जो है सरस आजीविका मेला में अपना प्रदर्शन कर रहे हैं, ठीक है। जो भी उनके uh, जो भी उनके काम है, सेल्फ हेल्प ग्रुप्स वगैरह वहाँ पे आकर अपना प्रदर्शन दिखा रहे हैं, ठीक है। चलिए, जो भी उनकी स्किल्स हैं उसको वहाँ पे पोर्ट्रे कर रहे हैं, राइट, बिल्कुल एग्जाम करेक्ट, बिल्कुल करेक्ट आंसर है, right Nasreen, right correct answer है, वेरी गुड। इसका मतलब आप लोग ने कल के जो current affairs हैं बहुत अच्छे से पढ़े हैं, very good guys. Next is what is the theme of second edition of global bio India? Global bio India के दूसरे संस्करण का विषय क्या है? Biosciences to bio economy, transforming lives, our solutions are in nature and transforming India in biotechnology. जल्दी से बताइए। Yes, education, the education, right, correct answer है। सो, यहाँ पे सेकेंड एडिशन जो है ये आपका, इसका थीम क्या है? इसका थीम है option B, that is transforming lives, बदलती जिंदगियां, राइट पल्लवी, करेक्ट आंसर है। सो, ये जो आपका ग्लोबल बायो इंडिया है ये इसका दूसरा संस्करण अभी आपका एक से तीन मार्च तक ये चल रहा है और इसकी थीम तो है ट्रांसफॉर्मिंग लाइफ, जो इसकी टैगलाइन है वो है bio sciences to bio economy, ठीक है। इससे पहले इसका जो पहला एडिशन हुआ था, फर्स्ट जो एडिशन हुआ था वो कब हुआ था, जल्दी से बताइए, देखते हैं किसको याद है। पहला एडिशन ग्लोबल बायो इंडिया का कब हुआ था? ये आपका 2019 में हुआ था, ठीक है। क्लियर है सभी को? चलिए आगे बढ़ते हैं। अच्छा, यहाँ पर एक चीज़ और मैं बता देती हूँ, फेब्रवरी का जो लास्ट वीक था इसका जो रिविजन क्लास आपकी रहती है, ठीक है, ये आपकी थर्सडे को होगी गाइस, थर्सडे को ये आपकी बारह बजे होगी दोपहर में, ठीक है, याद रखिएगा। जो फेब्रवरी के लास्ट वीक का जो रिवीजन हमारा ड्यू रहता है वो थर्सडे को बारह बजे क्लास होगी, तो जरूर अटेंड करिएगा। Guru Ravidas is also known with the name of dash. Guru Ravidas को डैश के नाम से भी जाना जाता है। Raidas, Rohidas, Ruhidas and all of the above. जल्दी से बताइए गुरु रविदास के बारे में। यस, राइट, तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? Option D, that is all of the above. Okay Karishma, option D में नन नहीं है, ऑल ऑफ द अबव है, ठीक है, ऑल ऑफ द अबव इसका करेक्ट आंसर होगा। तो गुरु रविदास जो थे ये बहुत ही फेमस सेंट थे, उन्होंने 40 के करीब डिवोशनल पोएम लिखी थी जो गुरु ग्रंथ साहिब में भी जिसको इंक्लूड किया गया था। Four hundred, fourteen hundred fifty A D, one four five zero A D के टाइम की बॉर्न थे और ये कंटेम्प्रेरी किसके थे? काली, कालिदास नहीं, कबीरदास के ये कंटेम्प्रेरी थे, मीराबाई और कबीरदास के कंटेम्प्रेरी थे, ठीक है, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, next is who is appointed as assistant secretary general and head of New York office of United Nations Environment Programme. संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम के न्यूयॉर्क कार्यालय के सहायक महासचिव और प्रमुख के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? गीता सबरवाल, सौम्य स्वामीनाथन, प्रीति सिन्हा एंड लीगिया नोरोना। जल्दी से बताइए। सो, इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन डी होगा, दैट इज लीगिया नोरोना। इसके अलावा गाइस कुछ और भी यहाँ पर, यस बिल्कुल आ, सही बात है, यहाँ पे जो रविदास की हम बात कर रहे थे उनकी सिक्स हंड्रेड फोर्टी फोर्थ एनिवर्सरी थी, राइट। एंड जो लीगिया नोरोना है इनको यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम जिसके हेडक्वार्टर कहाँ पर है? नायरोबी केन्या में है, ठीक है, नायरोबी केन्या में इसके हेडक्वार्टर हैं। इसका न्यूयॉर्क ऑफिस की एक तो ये हेड बन गई हैं और असिस्टेंट सेक्रेटरी जनरल भी बन गई हैं। अच्छा, यहाँ पर हम बात करें गीता सबरवाल की, तो इनको अपॉइंट किया गया था, इंडिया से हैं ये, इनको अपॉइंट किया गया United Nations resident coordinator in Thailand. फिर जो सौम्य स्वामीनाथन है इनको अपॉइंट किया गया है chief scientist, chief scientist at W H O, ठीक है, ये याद रखिएगा, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन में चीफ साइंटिस्ट की पोस्ट पर स्वामी सौम्य स्वामीनाथन को अपॉइंट किया गया था। देन प्रीति सिन्हा अभी न्यूज में थी, इनको क्या बनाया गया है? एग्जीक्यूटिव सेक्रेटरी बनाया गया है, एग्जीक्यूटिव सेक्रेटरी इनको बनाया गया है। किसका बनाया गया है? यूएन कैपिटल फंड का, United Nations Capital Development Fund का। इसमें ये जो United Nations Capital Development Fund है, ठीक है, इसमें क्या है कि आपकी जो सबसे बड़ी पोस्ट जो होती है वो एग्जीक्यूटिव सेक्रेटरी की होती है और वो प्रीति सिन्हा को मिली है। तो ये कुछ मेजर आपके इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट्स थे, राइट? यस बिल्कुल। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। Next is who will receive CERAWeek Global Energy and Environment Leadership Award in the CERAWeek Conference 2021. CERAWeek सम्मेलन 2021 में सेरावीक वैश्विक ऊर्जा और पर्यावरण नेतृत्व पुरस्कार कौन प्राप्त करेगा? Joe Biden, Sheikh Hasina, Narendra Modi and Yoshihide Suga. जल्दी से बताइए गाइज क्या होगा इसका correct answer? CERAWeek Global Energy Award किसको मिलेगा? सो, इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी होगा, दैट इज नरेंद्र मोदी को मिलेगा। तो उन्होंने जो भी एनवायरमेंट सस्टेनेबिलिटी के लिए जो भी स्टेप्स लिए हैं उनके लिए उनको ये अवार्ड दिया जाएगा, Global Energy and Environment Leadership Award, right. बिल्कुल करेक्ट आंसर है। Yes Nasreen exam correct, Neha, Kunal, Karishma, Rahul, Neeraj, right, Jagdeep correct answer है।
इसका जो PDF है ममुन शेख, इसका जो PDF है आपको वेबसाइट PendulumEdu डॉट कॉम पर आपको वहाँ पे क्विज अवेलेबल है, आप वहाँ पे जाके अटेम्प्ट कर सकते हैं। ये सारे current affairs आपको साइट पर मिल जाएंगे, वहाँ पे PDF भी आप डाउनलोड कर सकते हैं, राइट। चलिए आगे बढ़ते हैं। Next is who is one of the 12 winners of anti corruption champions award 2021। भ्रष्टाचार विरोधी चैंपियंस 2021 के 12 विजेताओं में से कौन है? गीतांजलि राव, अंजलि भारद्वाज, सोमा मंडल एंड इंदिरा नूई। जल्दी से बताइए गाइज क्या होगा इसका करेक्ट आंसर। सो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा गाइज? इसका करेक्ट आंसर होगा option B, that is Anjali Bhardwaj. तो 12 यहाँ पे विनर्स को आइडेंटिफाई किया गया है एंटी करप्शन चैंपियंस अवार्ड 2021 के लिए, और ये एक नया अवार्ड है जिसको यूएस की सरकार ने बनाया है। इसमें one of the winners Anjali Bhardwaj है। गीतांजलि राव को time person, time kid of the year magazine में, टाइम्स मैगजीन है आपकी, so kid of the year 2020 इनको यहाँ पर टाइटल मिला है गीतांजलि राव को। देन सोमा मंडल ये सेल की जो है चेयरमैन है, एंड इंदिरा नूई कौन है? सीईओ है पेप्सिको की, ठीक है। ये हम सब चीज़ कल डिस्कस कर चुके हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। राइट, बिल्कुल करेक्ट आंसर है Rahul, yes, Mamun, right, Neeraj, Karishma, exam correct, the education, right, correct answer है सभी का, ठीक है। यस बिल्कुल गाइज, आपके लिए जो है English की जो हाफ ईयरली बुक है वो आपके लिए अवेलेबल है, ठीक है, आप उसको जाके डाउनलोड कर सकते हैं। Banking की हाफ ईयरली भी है और English current affairs की हाफ ईयरली भी है, जल्दी hindi वाली भी आपको अवेलेबल हो जाएगी, ठीक है, तो उसको भी आप गाइज जाके डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। Next is recently who has announced retirement from all forms of cricket. हाल ही में किसने क्रिकेट के सभी प्रकार से संन्यास लेने की घोषणा की है? विनय कुमार, ईशांत शर्मा, रवि कुमार समर्थ एंड मोहम्मद सिराज। जल्दी से बताइए गाइज किसने यहाँ पे अनाउंस किया है कि वो सारे ही जो क्रिकेट के फॉर्म से वहाँ से रिटायरमेंट ले रहे हैं, जल्दी से बताइए। सो, क्या होगा इसका करेक्ट आंसर? इसका करेक्ट आंसर होगा option A, that is Vinay Kumar. इनको देवनगेरे एक्सप्रेस के नाम से भी जाना जाता है, देवनगेरे एक्सप्रेस के नाम से भी इनको जाना जाता है। सो, इन्होंने अपना रिटायरमेंट अनाउंस किया है। काफ़ी लोगों ने अपना रिटायरमेंट अनाउंस किया है, जैसे कि M S Dhoni, then Suresh Raina, इसके बाद इरफान पठान ने भी अनाउंस किया है, देन प्रज्ञान ओझा, पार्थिव पटेल, तन्मय श्रीवास्तव, अशोक ढिंडा। पिछले कुछ टाइम में ट्वेंटी, टू थाउजेंड ट्वेंटी से लेकर 21 तक काफ़ी लोगों ने अपना रिटायरमेंट अनाउंस किया है। आगे बढ़ते हैं। Next is recently archaeological survey of India has discovered a 900 years old Buddhist monastery in dash. हाल ही में भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण ने डैश में 900 साल पुराने बौद्ध मठ की खोज की है। कहां पर की गई है खोज? उड़ीसा, झारखंड, बिहार एंड वेस्ट बंगाल। जल्दी से बताइए गाइस।
सो, इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? इसका करेक्ट आंसर होगा option B, that is Jharkhand. ठीक है, झारखंड में जो हजारीबाग डिस्ट्रिक्ट है वहाँ के एक गांव में ये चीज़ पाई गई है, एक बुद्धिस्ट मोनेस्ट्री 900 साल पुरानी, वहाँ पर बौद्ध मठ की खोज की गई। वो एक टीले के नीचे दबा हुआ था और वहाँ पर जो देवी तारा हैं उनकी मूर्ति पाई गई, भगवान बुद्ध की मूर्ति पाई गई है। ठीक है, और उन मूर्तियों पे भी कुछ जो है स्क्रिप्ट लिखा हुआ है, तो बहुत सारी वहाँ पे डिस्कवरी हुई है। सो ये आपकी इंपॉर्टेंट है, तो झारखंड में ही गाइज मिली है, राइट, बिल्कुल करेक्ट आंसर है। Yes, exam correct Rahul, Neha, yes Kunal, Pallavi, right, सबका करेक्ट आंसर है, वेरी गुड। आगे बढ़ते हैं, next is which of the following statement is correct about city innovation exchange. City innovation exchange के बारे में कौन सा कथन सही है? City innovation exchange platform has been launched to provide innovation in urban ecosystem. शहरी पारिस्थितिक तंत्र में नवाचार को बढ़ावा देने के लिए सिटी इनोवेशन एक्सचेंज प्लेटफॉर्म को लॉन्च किया गया है। ये शहरों को इनोवेटर्स से जोड़ेगा ताकि वो सॉल्यूशंस डेवलप कर सके जो उनके द्वारा जो है शहरों के द्वारा यहाँ पे सामने आते हैं। So one only, two only, both one and two and none of the above. जल्दी से बताइए गाइज। सो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? इसका करेक्ट आंसर होगा option C, that is both one and two. दोनों ही स्टेटमेंट यहाँ पर सही है। सिटी इनोवेशन एक्सचेंज प्लेटफॉर्म ये लॉन्च किया गया ताकि जो अर्बन इकोसिस्टम है वहाँ पे इनोवेशन को, नवाचार को बढ़ावा दिया जा सके और जो शहर की समस्याएं हैं उनके समाधान के लिए उनको जो भी नव प्रवर्तक हैं उनके साथ जोड़ा जा सके और जो है बिल्कुल यहाँ पर फिटिंग सोल्यूशंस यहाँ पे प्रदान किए जा सके। ठीक है, right, correct answer Kunal, Neeraj, Neha, right. बाकी लोग भी गाइस कमेंट करते रहिए, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिए और जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया इसको सब्सक्राइब जरूर करिए। सो ये तो हमने प्रीवियस डे के क्वेश्चंस यहाँ पर रिवाइज किए हैं। अब हम आज की न्यूज़ देख लेते हैं और क्वेश्चंस कर लेते हैं। So first one is ISRO ने गाइस 19 सैटेलाइट्स लॉन्च की हैं, कहाँ से? श्रीहरिकोटा से। और ये जो लॉन्च की गई थी सैटेलाइट्स, इनमें से कौन कौन से देश की सैटेलाइट्स थी? ब्राज़ील, यूएसए और इंडिया की गाइस ये सैटेलाइट थी, जिसमें से मेजर जो थी वो थी आपकी ब्राज़ील की अमेजोनिया 1 सैटेलाइट। ठीक है, तो ये 637 किलोग्राम की सैटेलाइट थी जिसको डिजाइन, इंटीग्रेट और ऑपरेट किया गया है national institute for space research Brazil के द्वारा। और ये जो है इंपॉर्टेंट क्यों है मिशन गाइस, क्योंकि ये पहला कमर्शियल मिशन था न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड का। ठीक है, तो ये चीज़ याद रखिएगा। सो, इसके अलावा यहाँ पे ये और क्यों जो है लॉन्च इंपॉर्टेंट है, तो यहाँ पे कुछ इससे रिलेटेड फैक्ट्स देखिए। P S L V C fifty one, इसका लॉन्च व्हीकल क्या था आपका? P S L V C fifty one था और उसकी ये तिरपनवीं उड़ान थी। और डी एल कॉन्फ़िगरेशन, इसमें भी अलग अलग कॉन्फ़िगरेशन होते हैं आपके, एक्सएल कॉन्फ़िगरेशन, डीएल कॉन्फ़िगरेशन। तो डीएल कॉन्फ़िगरेशन में दो स्ट्रैप मोटर्स होती हैं।
दो strap on motors. So DL configuration का ये तीसरा आपका यहाँ पे लॉन्च था, ठीक है। इसके अलावा ये 78 लॉन्च व्हीकल था जिसको श्रीहरिकोटा से लॉन्च किया गया। सतीश धवन स्पेस सेंटर जो है आपका, वहां श्रीहरिकोटा में, वहां से इसको लॉन्च किया गया, उसकी ये 78वीं उड़ान थी, ठीक है। इसके अलावा with this Sunday launch, क्योंकि संडे को लॉन्च की गई थी, इसरो ने अब टोटल यहाँ पे जो कस्टमर सैटेलाइट्स जो प्लेस की हैं वो 342 की हैं, ठीक है, from 34 countries in orbit through PSLV. PSLV के द्वारा अभी तक इसरो जो है 342 कस्टमर सैटेलाइट को प्लेस कर चुका है जो 34 कंट्री से हैं, ठीक है। सो ये सारी चीजें याद रखिएगा गाइज, राइट, ओके। चलिए क्वेश्चन का आंसर बताइए। Recently ISRO has launched 19 satellites from Sriharikota including Amazonia 1। Amazonia 1 satellites belong to which of the following countries? तो हाल ही में श्रीहरिकोटा से 19 उपग्रहों को लॉन्च किया गया है जिसमें अमेजोनिया एक शामिल थी। सो, ये अमेजोनिया 1 जो है ये उपग्रह किस देश से संबंधित है? Brazil, Peru, Chile and Suriname. जल्दी से बताइए। यस गाइस, जल्दी से बताइए। यस बिल्कुल, विश्वरूपम मंथली वाला भी आपका रिवीजन बिल्कुल कराया जाएगा, ठीक है। आई ट्राई कि इसी वीक में आपको मंथली वाला रिवीजन भी करा दिया जाए। अगर इस वीक पे पॉसिबल नहीं हुआ तो मैं नेक्स्ट वीक में आपको पक्के से जो फेब्रवरी मंथ का पूरा रिवीजन है वो मैं आपको करवा दूंगी, ठीक है। Don't worry about that. In fact जो SSC का कोर्स है ना, इसमें भी आपके current affairs का पूरा रिविजन कराया जाएगा, सो उसमें भी आप वो चीज़ पढ़ सकते हैं, ठीक है। लेकिन मैं फिर भी आपको एक बार करा दूंगी, दो दो बार रिविजन हो जाएगा, कोई बात नहीं। चलिए राइट, करेक्ट आंसर है सभी का ऑप्शन ए ब्राजील, राइट। आगे बढ़ते हैं, next is PM Modi inaugurated Maritime India Summit 2021। Maritime India Summit 2021 का जो उद्घाटन है ये प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा किया गया है। तीन दिन का ये समिट रहेगा, 2, 3 और 4 को ये चलेगा। इसको ऑर्गेनाइज कौन कर रहा है? Ministry of Port Shipping and Waterways इसको एक वर्चुअल प्लेटफॉर्म पर ऑर्गेनाइज कर रहे हैं और बहुत सारी कंट्रीज इसमें पार्टिसिपेट कर रही हैं। अब इंपॉर्टेंट क्या है इसमें से फैक्ट कि डेनमार्क जो है इसकी पार्टनर कंट्री है, ठीक है, याद रखिएगा डेनमार्क इसकी भागीदार देश है और जो फिकी है वो इंडस्ट्री पार्टनर है और ईवाई जो है इसका नॉलेज पार्टनर है, ठीक है। तीन यहाँ पे पार्टनर, एक पार्टनर कंट्री हुआ, एक इंडस्ट्री पार्टनर हुआ और एक नॉलेज पार्टनर हुआ, ठीक है, याद रखिएगा। The summit aims to serve as a powerful platform for international collaboration with partner countries for mutual exchange of knowledge and opportunities. Okay okay, uh, Vishwarupam, uh, मेरी मेरे को जिंदाबाद कहने से कुछ नहीं होगा, आप अच्छे से तैयारी करिए, ठीक है। कहते हैं ना कि दूसरों की जय से पहले खुद को जय करे, तो खुद की जय जयकार करिए और अच्छे से तैयारी करिए एग्जाम की। आपका एग्जाम क्लियर होगा तो बस बढ़िया ही बढ़िया है सब चीज़, है ना। चलिए, तो ये जो समिट है इसका मेन पर्पस क्या है कि ये एक प्लेटफॉर्म की तरह ये एक जो है कार्य करे जहाँ पे जो डिफरेंट सेक्टर्स के जो डिफरेंट स्टेक होल्डर्स हैं वो एक जगह पर आएँ, उनका कोलैबोरेशन हो और नॉलेज का आदान प्रदान हो और जो अपॉर्चुनिटीज़ हैं उनको आइडेंटिफाई किया जा सके और भारत को यहाँ पर मैरीटाइम क्षेत्र में एक उभरता हुआ यहाँ पे देश जो है भारत बन सके, तो इसका पूरा ये पर्पस है। इसके अलावा मुंबई पोर्ट ट्रस्ट ने अभी तेरह एमओयूज पर हस्ताक्षर किए हैं, अलग-अलग फील्ड्स में इसमें किए गए हैं। सो बेसिकली जो मुंबई में वाटर ट्रांसपोर्ट और टूरिज्म को बूस्ट करने के लिए एमओयू साइन किए गए हैं, ये वर्थ क्या था इनका, 7,510 करोड़ के ये एमओयू साइन हुए हैं। इस समिट के अलावा टोटल जो यहाँ पर एमओयू साइन हुए होने हैं वो 20,000 करोड़ के यहाँ पे साइन होंगे। ठीक है, तो देखते हैं आगे और कौन-कौन से एमओयू साइन होंगे यहाँ पे। और the first maritime India summit was organised in 2016 in Mumbai Maharashtra. तो पहला कब हुआ था मैरीटाइम इंडिया समिट? 2016 में। कहाँ पर हुआ था? मुंबई महाराष्ट्र। कहीं भी पूछा जा सकता है, इंपॉर्टेंट है, ठीक है, याद रखिएगा। सो क्वेश्चन का आंसर बताइए, who is the partner country for maritime India summit 2021? Maritime India summit 2021 के लिए भागीदार देश कौन है? Switzerland, Australia, Singapore and Denmark. जल्दी से बताइए गाइस, कमेंट करते रहिए। यस, सभी लोग कमेंट करिए। यस, डेनमार्क करेक्ट आंसर है। जगदीप का आंसर आ चुका है यहाँ पे, option D is the correct answer for this. आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट इज तरुण बजाज को गाइस एडिशनल चार्ज दे दिया गया है of secretary to department of revenue. Tarun Bajaj को जो है डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर्स के सेक्रेटरी के तौर पर इनको अपॉइंट किया गया था और अब इनको एडिशनल चार्ज दे दिया गया है। इससे पहले डिपार्टमेंट ऑफ रेवेन्यू को जो हेड कर रहे थे, जो सेक्रेटरी थे, वो डॉक्टर अजय भूषण पांडे थे। वो फाइनेंस सेक्रेटरी भी थे और यहाँ पर डिपार्टमेंट ऑफ रेवेन्यू में भी सेक्रेटरी थे, उनको भी एडिशनल चार्ज ही दिया हुआ था। एंड अब ये तरुण बजाज को दे दिया गया है after Ajay Bhushan Pandey has retired on 28 February 2021। Appointment committee of cabinet, जो अपॉइंटमेंट कमेटी है कैबिनेट की, इसको कौन हेड करता है? प्राइम मिनिस्टर हेड करते हैं। ठीक है, याद रखिएगा, कई बार आपको पूछ लिया जाता है कि कौन सी कमेटी को यहाँ पे कौन चेयर करता है, हेड करता है, वो चीज़ याद रखिए। सो ये अप्रूवल करता है इस अपॉइंटमेंट का। डिपार्टमेंट ऑफ रेवेन्यू की हम बात करें तो मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस जो आपका वित्त मंत्रालय है उसके अंतर्गत ये एक डिपार्टमेंट है और मेन इसका फंक्शन क्या है कि जो आपके जो भी टैक्स रिलेटेड जो भी चीज़ें होती हैं, चाहे डायरेक्ट टैक्स है चाहे इनडायरेक्ट टैक्स है, टैक्स है, उससे रिलेटेड मैटर्स को हैंडल करना। देन यहाँ पे कुछ पॉलिसीज़ का फॉर्मुलेशन जो होता है उसमें एडवाइजरी रोल होता है। सो ये सब चीज़ें हैंडल करता है और इसको पूरे डिपार्टमेंट को जो डायरेक्शन और कंट्रोल प्रोवाइड किया जाता है वो रिवेन्यू सेक्रेटरी करते हैं।
It exercise control in respect of matters relating to all direct taxes and indirect union taxes. तो दो यहाँ पे स्टैट्यूटरी बॉडी है, एक आपका है central board of direct taxes और दूसरा है central board of indirect taxes and custom. तो जो आपके डायरेक्ट टैक्सेस हैं उनका कलेक्शन, उनका जो इम्पोजिशन होता है वो किसके द्वारा किया जाता है, सीबीडीटी के द्वारा किया जाता है। और जो आपके यूनियन टैक्सेस हैं जैसे इनडायरेक्ट टैक्सेस है जैसे कि कस्टम्स और सेंट्रल एक्साइज ड्यूटी, इन सबको कौन देखता है, सीबीआईसी देखता है, ठीक है। फाइनेंस मिनिस्टर कौन है, निर्मला सीतारमन है, ये आपको पता ही है। मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स भी यही हैंडल कर रही है, राइट। चलिए ओके, विकास देखिए यहाँ पर current affairs के नोट्स बनाने की आपको ज़रूरत नहीं है, ठीक है। रिवीजन आप करते रहिए, वो बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि देखिए अगर आप नोट्स बनाएंगे एट द एंड जो मंथली आपकी मैगजीन होती है, हाफ ईयरली होती है या फिर ईयरली होती है, उसमें तो आपको मटेरियल मिल ही जाएगा, है ना। तो आप नोट्स बनाने में टाइम वेस्ट मत करिए, आप रोजाना daily current affairs फॉलो करिए, ठीक है। फिर आपका जो जैसे डेली रिवीजन मैं आपको कराती हूँ, फिर उसके बाद वीकली हम रिवीजन करते हैं, मंथली रिवीजन करते हैं, फिर उसके बाद अपने पर्सनल रिवीजन के लिए आप मंथली मैगजीन्स को गो थ्रू करिए, ठीक है। अगर हाफ ईयरली अवेलेबल है तो हाफ ईयरली को गो थ्रू करिए, सो उससे आपकी प्रिपरेशन अच्छे से हो जाएगी, ठीक है। चलिए सो राइट, यहाँ पर करेक्ट आंसर आ चुका है option B, that is Tarun Bajaj. Additional charge secretary to department of revenue किसको दिया गया है, तरुण बजाज को दिया गया है, राइट, करेक्ट आंसर। चलिए मुझे कमेंट करके बताइए प्रमोद चंद्र मोदी जो हैं ये कौन सी जो स्टैट्यूटरी बॉडी है, ठीक है, अभी जिसकी हम चर्चा कर रहे थे सीबीआईसी, सीबीडीटी, इनमें से किसकी ये चेयरमैन है, जल्दी से बताइए, जल्दी से बताइए गाइस। प्रमोद चंद्र मोदी किसके चेयरमैन है? सो ये सीबीडीटी के चेयरमैन हैं, ठीक है। Central board of direct taxes के चेयरमैन कौन है? प्रमोद चंद्र मोदी हैं, ठीक है। और सीबीआईसी के जो चेयरमैन हैं, central board of indirect taxes and customs, ये कौन है? एम अजीत कुमार हैं, ठीक है, याद रखिएगा। क्लियर है सभी को? चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। नेक्स्ट इज विनेश फोगाट ने गाइस गोल्ड मेडल जीता है at twenty fourth outstanding Ukrainian wrestlers and coaches memorial event. और ये इवेंट कहाँ पर हुआ था? कीव यूक्रेन में हुआ था। कब हुआ था? फरवरी 2021 में हुआ था। वहां पे इन्होंने गोल्ड मेडल जीता है और इन्होंने 53 केजी कैटेगरी में जीता है गोल्ड मेडल। और किसको हराया? वर्ल्ड नंबर सेवन वेनेसा जो बेलारूस से हैं उनको हरा के इन्होंने ये जीता है। फरवरी 2020 में उन्होंने एक और चैंपियनशिप में जो एशियन चैंपियनशिप्स हुई थी उसमें उन्होंने ब्रॉन्ज जीता था। विनेश फोगाट जो हैं एशियन गेम्स और कॉमनवेल्थ गेम्स की गोल्ड मेडलिस्ट हैं और अब जो टोक्यो समर ओलंपिक्स होंगे जुलाई 2021 से अगस्त 2021 में, उसमें ये पार्टिसिपेट करेंगी। तो 2020 के ओलंपिक्स टोक्यो में, 2024 के पेरिस में और 2028 के आपके लॉस एंजलिस में यूएस में। एंड जो अभी 2032 की बात करी जा रही है वो ब्रिस्बेन ऑस्ट्रेलिया को की बात की जा रही है, राइट। कल ही हमने डिस्कस किया था।
She is the only Indian women wrestler to have qualified for Tokyo Olympics. तो ये इकलौती वुमेन रेसलर हैं जिन्होंने टोक्यो ओलंपिक्स के लिए क्वालिफाई किया है, ठीक है। इसके अलावा ये फर्स्ट रैंकिंग टूर्नामेंट जो होगा सीजन का, अभी मार्च में जो होने वाला है रोम में, उसके लिए भी ये कम्पीट करेंगी। और ये कहाँ से हैं गाइज? ये आपकी हरियाणा से हैं, इंडियन रेसलर हैं। इन्होंने अर्जुना अवार्ड इनको दिया गया था 2016 में, और इसके अलावा राजीव गांधी खेल रत्न 2020 भी इनको दिया गया था अगस्त 2020 में जो अनाउंस किए गए थे। जो आपके खेल रत्न अवार्ड है कब अनाउंस किए जाते हैं? जो आपका नेशनल स्पोर्ट्स डे उस पर अनाउंस किए जाते हैं। कब होता है? 29 अगस्त को। तो तब इनको जो राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड है उससे सम्मानित किया गया था, राइट। पांच लोग को दिया गया था, ठीक है, हम लोग कई बार डिस्कस कर चुके हैं। चलिए आगे चलते हैं, क्वेश्चन का आंसर बताइए। Who has won a gold medal at 24th Outstanding Ukrainian Wrestlers and Coaches Memorial Event in February 2021? फरवरी 2021 में 24वीं आउटस्टैंडिंग यूक्रेनियन रेसलर्स और कोच मेमोरियल इवेंट के में स्वर्ण पदक किसने जीता है? विनेश फोगाट, बजरंग पूनिया, अर्जुन हलकुर्की एंड अंशु मलिक। जल्दी से बताइए। यस, जगदीप का करेक्ट आंसर है option A, that is Vinesh Phogat. चलिए आगे बढ़ते हैं। Next is national science day कब मनाया जाता है गाइज? 28 फरवरी को ये हर साल मनाया जाता है। और इस वर्ष इसकी थीम क्या थी? Future of S T I impacts on education, skills and work. So यहाँ पे साइंस एंड टेक्नोलॉजी के फ्यूचर की बात की जा रही है कि इसका जो भविष्य पे जो असर होगा, किस पे, आपका एजुकेशन पे, आपके कौशल पे और आपके कार्य पर क्या प्रभाव होगा, उसके बेसिस पर इस वर्ष की थीम है। नेशनल साइंस डे मनाया क्यों जाता है? सबसे इंपॉर्टेंट ये क्योंकि 28 फरवरी 1928 में अनाउंस किया गया था कि जो रमन इफेक्ट है इसको डिस्कवर कर लिया गया है बाय सर सीवी रमन। और ये फिर इसी डिस्कवरी के लिए उनको 1930 में, 1930 में उनको नोबेल प्राइज से सम्मानित किया गया था, ठीक है। फिजिक्स की फील्ड में उनको नोबेल प्राइज मिला था। फिर यहाँ पे डिसाइड किया गया कि 28 फरवरी को सरकार के द्वारा 1986 में डिसाइड किया गया कि 28 फरवरी को हम नेशनल साइंस डे मनाएंगे और उस टाइम पर राजीव गांधी जो थे वो इंडिया के प्राइम मिनिस्टर थे। National Council for Science and Technology Communication ये एक नोडल एजेंसी है जो नेशनल साइंस डे पर पूरे इंडिया में सेलिब्रेशंस को कंडक्ट करती है। ये Department of Science and Technology की एक डिवीजन है, ठीक है। National Council for Science and Technology Communication याद रखिएगा, पूछा जा सकता है आपको कभी भी। इसके अलावा जो नेशनल साइंस डे होता है इस पर आपको जो भी नेशनल अवार्ड्स है साइंस पॉपुलराइजेशन के लिए वो दिए जाते हैं। 1987 से Department of Science and Technology ने ये अवार्ड देने स्टार्ट किए थे। और इसके अलावा जो 2020 की थीम थी, ठीक है, अभी तो हमने 2021 की बात करें, इससे पहले जो लास्ट ईयर 2020 की जो थीम थी ये थी विमेन इन साइंस। तो महिलाओं का जो साइंस में कॉन्ट्रीब्यूशन है उसके बारे में यहाँ पे चर्चा की गई थी।
एंड जो नेशनल टेक्नोलॉजी डे है ये आपका कब मनाया जाता है? 11 मई को मनाया जाता है, ये भी याद रखिए क्योंकि साइंस टेक्नोलॉजी रिलेटेड है, कंफ्यूज हो सकते हो आप। National science day 28 February and national technology day 11 मई को मनाया जाता है। अब ये रमन इफेक्ट क्या होता है? जब भी देखिए लाइट आपकी किसी ट्रांसपेरेंट मटेरियल से पास करती है तो उसका जो वेवलेंथ है और उसका जो एम्पलीट्यूड है कुछ उसमें कुछ रिफ्लेक्टेड लाइट का वो बदल जाता है, ठीक है, सबका नहीं बदलता, उसमें से कुछ रिफ्लेक्टेड लाइट का वो बदल जाता है, इसको रमन स्कैटरिंग कहते हैं और जो इसका इफेक्ट होता है, कॉन्सिक्वेंस होता है, उसको रमन इफेक्ट कहा जाता है, ठीक है। So sir C V Raman worked on inelastic scattering of light by molecules और फिर इन्हीं इसी काम के लिए इनको यहाँ पर नोबेल प्राइज दिया गया था, राइट। चलिए क्वेश्चन का आंसर बताइए। Who was the Prime Minister of India at the time of designation of 28 February as National Science Day by Government of India? 28 फरवरी को भारत सरकार द्वारा राष्ट्रीय विज्ञान दिवस के रूप में नामित किए जाने के समय भारत के प्रधानमंत्री कौन थे? इंदिरा गांधी, राजीव गांधी, पीवी नरसिम्हा राव एंड अटल बिहारी वाजपेयी। जल्दी से बताइए गाइस। यस, बिल्कुल करेक्ट आंसर है option B, that is Rajiv Gandhi. Very good Jagdeep, correct answer है। आगे बढ़ते हैं, next is PM Modi paid homage to Morarji Desai on his birth anniversary. तो मोरारजी देसाई की बर्थ एनिवर्सरी, अब यहाँ पर देखिए जो मोरारजी भाई देसाई का जो जन्म हुआ था ये 29 फरवरी 1896 में हुआ था, यानी हर चार साल में वो अपना बर्थडे सेलिब्रेट करते थे, ठीक है। फिर यहाँ पर जो फोर्थ प्राइम मिनिस्टर थे ये भारत के, इंदिरा गांधी के बाद ये प्राइम मिनिस्टर बने थे और 1977 से लेकर जुलाई 1979 तक ये भारत के प्रधानमंत्री रहे थे। और बहुत सारे उन्होंने पोजीशंस पे कार्य किया था, जैसे कि होम मिनिस्टर, फाइनेंस मिनिस्टर और deputy prime minister of India. ये भी याद रखिएगा इनके बारे में इंपॉर्टेंट फैक्ट कि maximum number of times budget जो प्रेजेंट किया गया था वो इन्होंने ही प्रेजेंट किया था, ठीक है। मैक्सिमम नंबर ऑफ टाइम्स इन्होंने बजट को पेश किया था जब वो वित्त मंत्री थे, तो 10 बार ये टोटल बजट को पेश कर चुके हैं, ठीक है। 8 बार तो रेगुलर बजट था और 2 इंटरिम बजट को उन्होंने पेश किया था, इसलिए भी मोरारजी देसाई जो है वो काफ़ी फेमस है। और एक और इम्पॉर्टेंट यहाँ पे पॉइंट है उससे रिलेट, उनसे रिलेटेड कि सबसे ओल्डेस्ट पर्सन थे जिन्होंने प्राइम मिनिस्टर की पोस्ट को होल्ड किया था भारत में, ठीक है। सो ये चीज़ भी याद रखिएगा। सो यंगेस्ट आपके राजीव गांधी थे और ओल्डेस्ट पर्सन कौन थे यहाँ पे? मोरारजी देसाई थे, right. So he had received highest civilian award of Pakistan, तो निशान पाकिस्तान से इनको सम्मानित किया गया था और भारत रत्न से भी इनको सम्मानित किया गया था। सो क्वेश्चन का आंसर बताइए, who is the only prime minister of India to receive highest civilian award of Pakistan? Pakistan का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार पाने वाले भारत के एकमात्र प्रधानमंत्री कौन थे? आई के गुजराल, मोरारजी देसाई, चंद्रशेखर सिंह एंड लाल बहादुर शास्त्री। जल्दी से बताइए गाइस।
जल्दी से बताइएगा इस कमेंट करके क्या होगा इसका correct answer. Yes Jagdeep, correct answer है option B that is Morarji Desai. बाकी लोग भी गाइस कमेंट करिए। Yes exam correct, correct answer है। नेहा राइट, करेक्ट आंसर है। Yes Rahul, Nasreen right, correct. आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट इज आर हरि कुमार को अपॉइंट कर दिया गया है new chief of western naval command. So western naval command के flag officer commanding in chief इनको अपॉइंट कर दिया गया है। इन्होंने एडमिरल अजीत कुमार का स्थान लिया है, फोटो में आप देख सकते हैं इनको, आर हरि कुमार को। और इसके अलावा इनको विशिष्ट सेवा मेडल, अति विशिष्ट सेवा मेडल और परम विशिष्ट सेवा मेडल से सम्मानित किया जा चुका है। नेवी की अगर हम बात करें तो तीन कमांड्स हैं नेवी की, जो हर कमांड होती है उसका एक flag officer commanding in chief होता है। वेस्टर्न नेवल कमांड के हेडक्वार्टर कहाँ पर है? मुंबई में है। एक है ईस्टर्न नेवल कमांड, इसके हेडक्वार्टर है विशाखापट्टनम में। एक है सदर्न नेवल कमांड, इसके हेडक्वार्टर कहाँ पर है? कोची में है। ठीक है, ये भी चीज याद रखिएगा, हेडक्वार्टर्स कहाँ कहाँ पर है, हो सकता है मैचिंग के फॉर्म में कभी आपको पूछ लिया जा सकता है। ठीक है, सो क्वेश्चन का आंसर बताइए, who is appointed as flag officer commanding in chief of western naval command? पश्चिमी नौसेना कमांड के flag officer commanding in chief के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? Ajit Kumar, Ajendra Bahadur Singh, R Hari Kumar and A K Chawla. जल्दी से बताइए, जल्दी से बताइएगा इस क्या होगा इसका correct answer. Yes Jagdeep exam correct, Rahul, Neha, Kunal, Karishma right, सबका करेक्ट आंसर है option C that is R Hari Kumar. आगे बढ़ते हैं, next is golden globe awards 2021 के विनर्स का अनाउंसमेंट कर दिया गया है। ये जो अवार्ड दिए जाते हैं फिल्म और टेलीविजन के फील्ड में इनके आउटस्टैंडिंग वर्क के लिए दिए जाते हैं और इसको हर साल कौन प्रेजेंट करता है? हॉलीवुड फॉरेन प्रेस एसोसिएशन इसको प्रेजेंट करते हैं। 1944 में इन जो अवार्ड्स इनकी स्थापना की गई थी गोल्डन ग्लोब अवार्ड्स की, और ये अमेरिकन फिल्म्स, इंटरनेशनल फिल्म और अमेरिकन टेलीविजन को दिए जाते हैं। तो कुछ विनर्स की हम बात करेंगे। इस बार का 78वां गोल्डन ग्लोब अवार्ड था ये। So best film drama category में नोमैडलैंड को दिया गया है। बेस्ट टीवी सीरीज की बात करें ड्रामा में तो ये द क्राउन को मिला है। बेस्ट फिल्म म्यूजिकल या कॉमेडी की कैटेगरी में बोरात सबसीक्वेंट मूवी फिल्म को मिला है। Then best TV series musical comedy में स्किट क्रीक को मिला है। बेस्ट डायरेक्टर अवार्ड क्लो जाओ को नोमैडलैंड के लिए मिला है। बेस्ट लिमिटेड सीरीज किसको मिला है? द क्वींस गैम्बिट को मिला है। Best actress drama in terms of, in terms of film की हम बात करें तो एंड्रा डे को मिला है। And best actress in drama ये एमा कॉरिन को मिला है for her role in the Crown. Best actor drama मिला है ये चैडविक बोसमैन को Then best actor drama ये मिला है Josh O'Connor for The Crown. Best actress musical comedy में मिला है रोजामुंड पीके को for I Care a Lot. And best actress musical comedy अगर हम ड्रामा में बात करें टेलीविजन कैटेगरी में तो ये Catherine O'Hara for Schitt's Creek को मिला है, राइट। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन का आंसर बताइए। Which among the following won the best TV series drama award in the global Golden Globe Awards 2021? निम्न में से किसने गोल्डन ग्लोब पुरस्कार 2021 में सर्वश्रेष्ठ टीवी सीरीज नाटक पुरस्कार जीता? The Crown, Nomadland, The Queen's Gambit and none of the above. देखते हैं किसका करेक्ट आंसर आएगा यहाँ पे, जल्दी से बताइए guys. Yes Neha, Kunal, Karishma, exam crack, Vishwarupam, right Jagdeep, बिल्कुल करेक्ट आंसर है option A, that is The Crown, right. आगे बढ़ते हैं, next is Andhra Pradesh government ने गाइस कैलेंडर अनाउंस किया है कि वो कब कब कौन सी वेलफेयर स्कीम को लॉन्च करने वाले हैं। तो टोटल यहाँ पर 23 वेलफेयर स्कीम्स की उन्होंने बात की है। सो, उन्होंने ईबीसी नेस्तम स्कीम को अप्रूव किया है। ये इकोनॉमिकली बैकवर्ड क्लासेस कैटेगरी के जो महिलाएं हैं उनके लिए है। इसमें क्या होगा, जो 45 से 60 वर्ष की जो महिलाएं हैं in the age group, the women which are in the age group of 45 to 60 years, उनको एक फाइनेंशियल असिस्टेंस प्रोवाइड किया जाएगा, वित्तीय सहायता यहाँ पे प्रदान की जाएगी 15,000 पर यहाँ पे एनम की। The state cabinet has also approved implementation of Navratnalu scheme for financial year 2021-22। इस वित्त वर्ष के लिए नवरत्नालु जो स्कीम है इसको भी अप्रूव कर दिया गया है। अब क्योंकि यहाँ पे नवरत्ना लिखा है वर्ड, तो नवरत्न यानी कि यहाँ पे 9 वेलफेयर स्कीम्स की बात की जा रही है, ठीक है। ये जो स्कीम है ये 9 वेलफेयर स्कीम्स को मिलाकर एक स्कीम बनाई जा रही है, इसको अप्रूवल दिया गया है। इसके अलावा यहाँ पे जगन्ना वसती, वसती देन देवीना स्कीम, इसको इम्प्लीमेंट करने की बात की गई है। ये क्या होगा, जो बिलो पॉवर्टी लाइन स्टूडेंट्स हैं उनको यहाँ पे वित्तीय सहायता प्रदान की जाएगी। इसको अप्रैल, जुलाई और दिसंबर 2021 और फरवरी 2022 में इसको इम्प्लीमेंट किया जाएगा, ठीक है। तो डिफरेंट डिफरेंट फेजेस में इसको इम्प्लीमेंट किया जाएगा। इसके अलावा जगन्ना विद्या कनुका स्कीम ये जो लॉन्च की गई है, अभी इम्प्लीमेंट की जाएगी, जून से इम्प्लीमेंटेशन इसका स्टार्ट होगा। ये जो गरीब बच्चे हैं स्टेट्स के उनको स्कूल किट प्रोवाइड करेगी इसके अंतर्गत। इसके अलावा यहाँ पर स्टेट कैबिनेट ने अप्रूवल दिया है और स्कीम्स के लिए, जैसे कि मत्स्य मत्स्यकारा भरोसा, देन रायतू भरोसा, केपू नेस्तम, नेताना नेस्तम, ये कुछ स्कीम है। और इसके अलावा कुछ सोशल वेलफेयर स्कीम भी हैं जो इस वित्त वर्ष में इंप्लीमेंट की जाएंगी by Andhra Pradesh government. YSR law Nestham, Jagananna Goru Mudda, then YSR Sampoorna Poshan, ठीक है, नाम से आपको समझ में आ रहा होगा कि जो पर्टिकुलर स्कीम है वो किस लिए है, राइट। सो यहाँ पर ये आंध्र प्रदेश सरकार की बात करें, और अभी आंध्र प्रदेश से रिलेटेड एक और इम्पॉर्टेंट न्यूज़ थी आपकी कि आंध्र प्रदेश के जो चीफ मिनिस्टर हैं, राइट, उनको Skoch CM of the year award प्रदान किया गया है, ठीक है, तो याद रखिएगा ये पॉइंट भी।
आंध्र प्रदेश की हम बात करें तो ये एक इंडियन स्टेट है जो साउथ ईस्टर्न कोस्टल रीजन में लोकेटेड है। ये अपना बॉर्डर किसके साथ शेयर करता है? छत्तीसगढ़, उड़ीसा, तमिलनाडु, कर्नाटका एंड तेलंगाना। और ये पहला स्टेट था जो लिंग्विस्टिक बेसिस पे जो है फॉर्म किया गया था on the recommendation of states reorganisation commission and फिर आंध्र प्रदेश से हटके तेलंगाना एक अलग सेपरेट स्टेट बन गया था 2014 में। गवर्नर कौन है इसके? विश्वभूषण हरिचंद्रन है और जो चीफ मिनिस्टर है वो वाई एस जगमोहन रेड्डी हैं, ठीक है। Then Indian classical dance Kuchipudi, ये जो हमारा टोटल एट क्लासिकल डांस है जिसमें से एक कुचिपुड़ी है, ये आपका कहाँ से ओरिजिनेट हुआ था? ये आंध्र प्रदेश से ओरिजिनेट हुआ था, राइट। सो क्वेश्चन का आंसर बताइए। Recently which of the following which of the following statement is correct about Jagananna Vasathi Deevena scheme? निम्न में से कौन सा कथन जगन्ना विद्या देवीना योजना के बारे में सही है? Under this scheme financial assistance will be provided to students. इस योजना के तहत छात्रों को वित्तीय सहायता प्रदान की जाएगी। It is a flagship scheme of the Andhra Pradesh government. ये आंध्र प्रदेश सरकार की एक प्रमुख योजना है। So one only, two only, both one and two and none of the above. जल्दी से बताइए गाइस क्या होगा करेक्ट आंसर, जल्दी से बताइए, सभी लोग कमेंट करिए गाइस। सो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी होगा, that is both one and two, ठीक है, दोनों ही स्टेटमेंट यहाँ पर करेक्ट हैं। आगे बढ़ते हैं। सरकार ने अनाउंस किया है one district one product scheme को, ताकि जो एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स प्रोडक्ट्स हैं उनको बूस्ट किया जा सके। सो ये आपकी स्कीम का नाम क्या है? One district one focus produce, और जो भी एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स हैं उनका एक्सपोर्ट को बढ़ावा देने के लिए लॉन्च किया गया है। Government has aimed to export agriculture products of 60 billion by financial year 2022. 2022 तक सरकार का एम है कि एग्रीकल्चर प्रोडक्ट जिनकी टोटल वर्थ 60 बिलियन डॉलर्स होगी, इतना हमें एक्सपोर्ट अचीव करना है। इसके लिए सरकार ने 15 ब्रॉड कैटेगरीज को आइडेंटिफाई किया है कि हर डिस्ट्रिक्ट से एक प्रोडक्ट को जो है यहाँ पे इन कैटेगरी में से किसी में से एक जो है चुना जाएगा। जैसे कि कैटेगरीज कौन सी आपकी? Agriculture, horticulture, animal poultry, milk, fisheries, aquaculture etcetera. इसका ऑब्जेक्टिव क्या है स्कीम का? सबसे पहला है कि it aims to convert each district into an export hub, ठीक है, हर डिस्ट्रिक्ट जो है ये एक जो है आपका एक्सपोर्ट हब में बदल जाना चाहिए। कैसे इसको बदला बदलेंगे? हर डिस्ट्रिक्ट में एक प्रोडक्ट को आइडेंटिफाई किया जाएगा जिसमें एक्सपोर्ट पोटेंशियल है, ठीक है, जिसको निर्यात किया जा सकता है, और फिर यहाँ पर हर डिस्ट्रिक्ट को एक निर्यात केंद्र में जो है कन्वर्ट करना, ये इसका ऑब्जेक्टिव है। दूसरा ऑब्जेक्टिव है जो आपके एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स हैं, ठीक है, एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स का यहाँ पर एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स जो हैं इनका यहाँ पे आपका बढ़ावा देना है इसको, ठीक है, जो भी आपके एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स हैं इनका एक्सपोर्ट को बढ़ावा देना है। इसके अलावा ये आपका जो फार्मर्स की इनकम है इसको बढ़ावा देने में भी ये जो है एम करता है।
So the identified product will be promoted under PMFME scheme of the Ministry of Food Processing and Industries. तो क्या होगा कि जो भी प्रोडक्ट्स हैं आपके आइडेंटिफाई जो किए जाएंगे हर डिस्ट्रिक्ट से, इसमें क्या किया जाएगा, उनको आइडेंटिफाई करके देन जो प्रधानमंत्री की जो एफएमई स्कीम है इसके तहत इसको प्रमोट किया जाएगा। इस स्कीम में क्या होता है कि जो आपके माइक्रो फूड प्रोसेसिंग यूनिट्स हैं ये फाइनेंशियल असिस्टेंस प्रोवाइड करेंगी ताकि इंफ्रास्ट्रक्चर आपका डेवलप हो सके, प्रोडक्ट्स की मार्केटिंग हो सके, उसके लिए यहाँ पे वित्तीय सहायता प्रदान करते हैं स्कीम के अंतर्गत। सो, जो पीएम एफएमई स्कीम है ये लॉन्च की गई थी to provide different kinds of support. तो यहाँ पे केवल ऐसा नहीं कि टेक्निकल यहाँ पे सपोर्ट या बिजनेस सपोर्ट प्रदान किया जाता है, फाइनेंशियल जो सपोर्ट है, वित्तीय जो सहायता है यहाँ पे प्रदान की जाती है ताकि जो अभी करंटली हमारे पास जो माइक्रो फूड प्रोसेसिंग एंटरप्राइजेज है इनको बेहतर किया जा सके, इनको अपग्रेड किया जा सके। ठीक है, इसको लॉन्च किसने किया था? पीएमएफएमई स्कीम को ministry of food processing industry ने लॉन्च किया था। ठीक है, क्लियर है सभी को? चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। क्वेश्चन का आंसर बताइए, which of the following statement is correct about one district one focus produce scheme. One district one focus product योजना के बारे में निम्न में से कौन सा कथन सही है? It aims to convert each district into an export hub by identifying products with export potential in district and it aims to increase the export of agriculture products. तो क्या होगा करेक्ट आंसर, जल्दी से बताइए। One only, two only, both one and two and none of the above. कौन सी स्टेटमेंट यहाँ पे करेक्ट है, जल्दी से बताइए, सभी लोग कमेंट करिए गाइस। सो इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन सी होगा, ये दोनों ही स्टेटमेंट यहाँ पर करेक्ट हैं। ठीक है, पीएमएफएमई जो आपकी स्कीम है इसकी फुल फॉर्म एक बार देख लीजिए। This is PM formalisation, PM formalisation of micro food processing, micro food processing enterprises scheme. ठीक है, ये इसकी फुल फॉर्म है। हो सकता है किसी एग्जाम में आपको पूछ लिया जाए। ठीक है, क्लियर है ना आप सभी को? ये स्कीम में कोई डाउट तो नहीं है किसी को भी? ओके, सो यहाँ पे विश्वरूपम, नेहा, जगदीप, राइट, नेहा, कुणाल, दीपक, सभी का करेक्ट आंसर है। आगे बढ़ते हैं गाइज। लिवाइस ने अनाउंस किया है दीपिका पादुकोण को as the global ambassador. Levi's की जो ग्लोबल एम्बेसडर है फॉर इंडिया, भारत में ही दीपिका पादुकोण को जो है अपॉइंट किया गया है। लिवाई एक अमेरिकन क्लोथिंग कंपनी है जो अपने डेनिम जीन्स के ब्रांड के लिए जाना जाता है और ये 1853 में फाउंड हुआ था। इसके अलावा और किस किस को ब्रांड एम्बेसडर डिफरेंट प्रोडक्ट्स का बनाया गया है वो एक बार देख लेते हैं। सो राणा दग्गुबती जो है इनको सीएट टायर्स का यहाँ पे ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। वीवीएस लक्ष्मण को माई इलेवन सर्कल ने जो है ब्रांड एम्बेसडर बनाया है अपना। आयुष्मान खुराना को बोरो प्लस के जो प्रोडक्ट्स हैं उसके लिए बनाया गया है। सोनू सूद को अंकुरा हॉस्पिटल ने जो है अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है और सचिन तेंदुलकर ने को अन अकेडमी ने यहाँ पर अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है और कुछ उन्होंने सचिन तेंदुलकर ने वहाँ पे इन्वेस्टमेंट भी किया है, शेयर्स भी खरीदे हैं। ठीक है, चलिए सो क्वेश्चन का आंसर बताइए, who is appointed as global brand ambassador of Levi's? Levi's के ग्लोबल ब्रांड एम्बेसडर के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? सोनू सूद, दीपिका पादुकोण, सचिन तेंदुलकर एंड आयुष्मान खुराना। जल्दी से बताइए गाइस, क्या होगा इसका correct answer? Global brand ambassador Levi's का किसको नियुक्त किया गया है? सो, इसका करेक्ट आंसर होगा option B, that is Deepika Padukone. ठीक है, आगे बढ़ते हैं गाइस, वर्ल्ड एनजीओ डे की हम बात करें तो ये आपका 27 फरवरी को मनाया जाता है। एनजीओ की फुल फॉर्म क्या है? Non governmental organisation. सो जो एनजीओज होते हैं, जो सोशल वर्कर होते हैं, उनका बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है वर्ल्ड को बेहतर प्लेस रहने के लिए, बनाने के लिए, एंड इन्हीं का कंट्रीब्यूशन को हाईलाइट करने के लिए ये दिवस मनाया जाता है। हर साल इसको 27 फरवरी को मनाया जाता है। इसके अलावा जो लोग सोशल वर्क करना चाहते हैं या फिर जो इन्वॉल्व हैं सोशल वर्क में, उनको ये एनकरेज भी करता है और इंस्पायर भी करता है। तो यहाँ पे लोगों के बीच में जागरूकता फैलाने के लिए कि एनजीओ का रोल पब्लिक और प्राइवेट सेक्टर दोनों में ही कितना इंपॉर्टेंट है, ये जागरूक करने के लिए दिन भी मनाया जाता है। मार्सिस लियोर्स कैडमानिस, ये इन्होंने इस दिन को स्टार्ट किया था और फिर ex Baltic Sea NGO forum ने इसको ऑफिशियली अडॉप्ट किया था 2012 में। फिर यूनाइटेड नेशंस, ईयू लीडर्स और इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन ने इस दिन को मनाना शुरू किया 2014 से। सो, जो आपकी नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन होती है, ये नॉन प्रॉफिट ग्रुप होता है जो फंक्शन करते हैं इंडिपेंडेंटली, किसी के अंतर्गत वो कार्य नहीं करते हैं, अपना स्वायत्त तरीके से स्वतंत्र रूप से वो कार्य करते हैं और जो भी इंटरनेशनल डेवलपमेंट है उसमें एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, कम्युनिटीज़ को बेहतर करने में, फिर जो भी परोपकार के जो कार्य होते हैं उन सभी में वो काफ़ी महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। ठीक है, सो क्वेश्चन का आंसर बताइए, World NGO Day is celebrated annually on dash across the world. विश्व एनजीओ दिवस पूरे विश्व में डैश को प्रतिवर्ष मनाया जाता है। 27 फरवरी, 28 मार्च, 21 जून और 8 अक्टूबर। जल्दी से बताइए करेक्ट आंसर क्या होगा। एंड गाइज आज साढ़े नौ बजे आपकी जो क्लास होगी, जो SSC की क्लासेस आपकी स्टार्ट हो चुकी हैं, तो स्टैटिक जीके की जो आपकी क्लास है ये आपकी एंशिएंट हिस्ट्री की आज क्लास होगी, ठीक है, जिसमें हम इंडस वैली सिविलाइजेशन और वैदिक कल्चर के बारे में पढ़ेंगे। तो आज साढ़े नौ बजे क्लास को जरूर ज्वाइन करिएगा। सो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए होगा, दैट इज सत्ताईस फरवरी, ट्वेंटी सेवन फरवरी को आपका ही मनाया जाता है। राइट, करेक्ट आंसर है सभी का। Yes, Rahul, Jagdeep exam crack, Nasreen, Rahul, Karishma, Vishwaroopam, Kunal correct answer है। सो गाइज uh, हमने जो इंपॉर्टेंट current affairs है वो सभी रिवाइज कर लिए हैं एंड क्वेश्चंस भी हमने यहाँ पे पढ़ लिए हैं, क्वेश्चन भी देख लिए हैं। सो, इस सेशन को एक बार लाइक और शेयर ज़रूर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए अगर नहीं किया है। और गाइज सभी के साथ आप शेयर करिए, SSC कोर्स के बारे में बताइए जो स्टार्ट हो चुका है PendulumEdu के यूट्यूब चैनल पे, फ्री ऑफ कोर्स है, फ्री ऑफ कॉस्ट है। और इसके अलावा आप वेबसाइट पर भी ज़रूर विजिट करिए, रोज़ाना वहाँ पे आपके लिए current affairs quiz and different subjects quiz भी आपको वहाँ अवेलेबल है, मॉक टेस्ट है, मॉक टेस्ट अटेम्प्ट करिए, ठीक है। सो, अच्छे से तैयारी करते रहिए, all the best, thank you so much और मिलते हैं फिर साढ़े नौ बजे की क्लास में।